गुड इवनिंग प्यारे बच्चों, how are you? आप सभी लोग कैसे हो? हम समझ रहे हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, पढ़ाई लिखाई अच्छे से चल रही होगी। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं simple displacement reactions, double displacement reactions और उसके आगे जो भी रिएक्शंस है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और आपका जो है Chemical Reactions And Equation का दो पार्ट वीडियो हमने आप पहले ही दे दिया है, जिसको आप देख सकते हैं। आपको कोई संशय है तो आप डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं, आपके हर कमेंट का जवाब दिया जाएगा। तो पार्ट टू में जो है आपके क्या थे, केमिकल रिएक्शंस कौन कौन से थे आपके, सिंपल जो है आप पार्ट वन में जो आपके रिएक्शन थे, पार्ट वन में जो हमने केमिकल रिएक्शंस दिए थे वो हमने दिए थे डिकम्पोजिशन रिएक्शन। क्या दिए थे? डिकम्पोजिशन रिएक्शन दिए थे। और हमने दिए थे कॉम्बिनेशन रिएक्शन। क्या दिए थे? Combination reactions. और उसके बाद हम पार्ट टू की बात करते हैं तो पार्ट टू में हम स्टार्ट करने वाले हैं सिंपल Displacement reaction से। किससे? सिंपल Displacement reaction से। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे किसके बारे में, सिंपल Displacement reactions क्या होते हैं, Double Displacement reactions क्या होते हैं। यह आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो हम क्या करेंगे, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। देखिए सिंपल Displacement reactions जैसे लिखा है नाम ही वैसे सिंपल है भी, ये जितना सिंपल है इसका नाम है उतना सिंपल है भी। देखिए सिंपल Displacement reactions क्या होता है, इसमें एक मोर रिएक्टिव एलिमेंट एक लेस रिएक्टिव एलिमेंट को क्या करता है, डिस्प्लेस करता है। क्या? एक मोर रिएक्टिव एलिमेंट एक लेस रिएक्टिव एलिमेंट को डिस्प्लेस करता है। मोर रिएक्टिव एलिमेंट आपका मेटल भी हो सकता है, नॉन मेटल भी हो सकता है। क्या करता है? मेटल भी हो सकता है, नॉन मेटल भी हो सकता है। तो ये क्या करेगा, more reactive element less reactive element को डिस्प्लेस करेगा। कब और कहाँ से? लेस रिएक्टिव एलिमेंट का साल्ट रहेगा, क्या less element less reactive element का साल्ट रहेगा और उसका एक्वस सॉल्यूशन रहेगा, यानी कि उसको क्या करेगा रहेगा, वाटर में डिसॉल्व किया रहेगा, या फिर उसका क्या रहेगा, मॉल्टेन स्टेज। क्या रहेगा, मॉल्टेन स्टेज। अब इसको हम डिटेल में समझते हैं कि सिंपल Displacement रिएक्शंस या Displacement रिएक्शंस क्या चीज़ है। देखिए अब हम इसकी डिफिनेशन लिख रहे हैं, ध्यान से समझिए क्या है। Those reaction, क्या, those reaction in which, those reaction in which a more reactive element, a more reactive element element displace displace less reactive element, less reactive element from its aqueous solution or molten stage, from its aqueous solution और मॉल्टेन स्टेज। ध्यान से समझिए, मान लो हमारे पास क्या है, हमारे पास यहाँ पर आयरन है, क्या है, F E S O four, या फिर हम किसको डिस्कस कर लेते हैं, मान लो हमारे पास क्या है, कॉपर है, C U S O four, copper sulphate, क्या है, कॉपर सल्फेट। इसका रिएक्शन हम किसके साथ करा रहे हैं, इसका रिएक्शन मान लो हम किसके साथ करा रहे हैं, मान लो हमने सोडियम ले लिया, क्या लिया, सोडियम ले लिया, क्या लिया, सोडियम। तो अब इसको समझो सिंपली क्या होता है, जैसे कॉपर सल्फेट एक सॉलिड होता है, क्या होता है, सॉलिड होता है, क्या होता है, सॉलिड। अब हम कॉपर सल्फेट को या तो क्या कर लें, मेल्ट कर लें, क्या कर लें, मेल्ट करा लें, या तो हम कॉपर सल्फेट जो सॉलिड साल्ट है उसको हम C U S O four को या तो हम वाटर में डिसॉल्व कर दें, क्या कर दें, वाटर में डिसॉल्व कर दें, और उसी वाटर में हम क्या कर दें, सोडियम को ऐड कर दें। हमने एक बीकर लिया और इसमें हमने क्या लिया, कॉपर सल्फेट लिया, क्या लिया, कॉपर सल्फेट। ध्यान से समझिए, इसमें हमने क्या लिया, C U S O four copper sulphate लिया, और इसको और वाटर और कॉपर सल्फेट, इसी में हमने सोडियम को डिसॉल्व किया, क्या किया, सोडियम को डिसॉल्व किया। तो सोडियम क्या करेगा, कॉपर सल्फेट में से कॉपर को इसके पोजीशन से डिस्प्लेस कर देगा, कॉपर नीचे बैठ जाएगा और बना लेगा सोडियम सल्फेट। क्या बना लेगा, N A two S O four sodium sulphate बना लेगा, और यहाँ पर कॉपर क्या हो जाएगा, नीचे बैठ जाएगा। तो ये क्या बनेगा, ये बनेगा N A two S O four, N A two S O four बनेगा, और प्लस जो है कॉपर सॉलिड नीचे बैठ जाएगा, और ये क्या रहेगा, ये एक्वस रहेगा, ठीक। और यहाँ क्या रहेगा, ये सोडियम यहाँ सॉलिड है और यहाँ पर जो है ये, ये क्या है, एक्वस है। तो ये रिएक्शन कुछ इस तरीके से होता है। यहाँ पर जो है सोडियम जो है कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव है, क्या है, सोडियम कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव है। तो सिंपल Displacement reaction में यही होता है कि एक मेटल क्या करता है, दूसरे मेटल को क्या करता है, उसके पोजीशन से डिस्प्लेस कर देता है। क्या करता है, डिस्प्लेस कर देता है। तो जो है सोडियम का जो है जब रिएक्शन कॉपर सल्फेट से होता है तो जो सोडियम होता है वो कॉपर को डिस्प्लेस करके सोडियम सल्फेट बना लेता है, और जो है कॉपर के यहाँ क्या करता है, डिस्प्लेस करते हैं। This is known as the simple displacement reaction. इसको हम क्या कहते हैं, सिंपल Displacement reaction, या सामान्य भाषा में इसको हिंदी में हम विस्थापन अभिक्रिया भी कहते हैं। ये देखिए सिंपली आपने समझा। उसके बाद हम बात करते हैं, देखो अगर हम बात करें जो है नॉन मेटल की, तो नॉन मेटल में भी ऐसा होता है। क्या होता है, नॉन मेटल में भी ऐसा होता है। आप ध्यान से देखिए, जैसे हमारे पास क्या है, क्लोरीन है, क्या है, क्लोरीन है और है सी एल टू है, और हमारे पास पोटेशियम ब्रोमाइड है, क्या है, पोटेशियम ब्रोमाइड है। तो आपको पता है कि जो हमारा क्लोरीन है, chlorine is more reactive than bromine, क्या है, chlorine is more reactive than bromine, bromine is the less reactive. अगर हमारे पास जो है क्लोरीन और ब्रोमीन का कंडीशन है तो क्लोरीन ज़्यादा रिएक्टिव होता है। तो के बी आर हमारे पास जो है, के बी आर को, के बी आर पोटेशियम ब्रोमाइड क्या है, पोटेशियम ब्रोमाइड, ये भी आपका एक साल्ट है, क्या है, एक साल्ट है। ध्यान से समझिए, जितने भी आयनिक कंपाउंड होते हैं ज़्यादातर क्या होते हैं, साल्ट होते हैं। जैसे एक आपका रहे मेटल, क्या रहे, एक आपका रहे मेटल जो हाई पॉजिटिव हो, और एक आपका रहे नॉन मेटल, क्या हो, नॉन मेटल जो हाईली क्या हो, निगेटिव हो। तो ये हाईली पॉजिटिव जो है टेंडेंसी और हाईली निगेटिव टेंडेंसी के जो आपके कंपाउंड बनते हैं वह हमारे क्या बनते हैं, ज़्यादातर आयनिक कंपाउंड बनते हैं। क्या बनते हैं, आयनिक कंपाउंड बनते हैं। एक बार फिर से समझेंगे, जैसे हमारे पास सोडियम है, क्या है, सोडियम है, यह हाईली पॉजिटिव चार्ज का है, मतलब ये मेटेलिक करेक्टर है, हाईली पॉजिटिव करेक्टर का जो है एलिमेंट है। और हमारे पास एक क्लोरीन है, क्या है, क्लोरीन है, ये जो है हाईली निगेटिव चार्ज करेक्टर अपने पास रखता है, क्या है, ये हमारे पास मेटल है, क्या है, ये हमारे पास मेटल है, और ये हमारे पास क्या है, नॉन मेटल है, क्या है, नॉन मेटल है। तो बेटा अगर मेटल और नॉन मेटल आपस में क्या करते हैं, रिएक्ट करते हैं, और एक हाईली पॉजिटिव चार्ज टेंडेंसी का है, एक हाईली निगेटिव, तो जो उनका कंपाउंड बनता है वह क्या बनता है, वह हमारा जो है न्यूट्रल साल्ट बनता है। जनरली क्या बनता है, जनरली न्यूट्रल साल्ट बनता है, ये साल्ट बनता है। इसका जो करेक्टर होता है ये जो है जनरली क्या होता है, आयनिक होता है, क्या होता है, आयनिक करेक्टर का होता है, ठीक। तो ये इसका हम क्या करेंगे, इसके हम एक्वस सॉल्यूशन लेंगे, क्या लेंगे, एक्वस सॉल्यूशन लेंगे, और या फिर इसी का क्या लेंगे, मॉल्टेन स्टेज, क्या लेंगे, मॉल्टेन स्टेज, यानी इसका हम मॉल्टेन स्टेज हिंदी में बोलते हैं गलित अवस्था, क्या कहते हैं, गलित अवस्था या जलीय विलयन। तो इसका रिएक्शन इसके साथ कराएँगे, यहाँ पर बनेगा के सी एल, क्या बन जाएगा, के सी एल बन जाएगा, और प्लस यहाँ से निकल जाएगा बी are to, क्या निकल जाएगा, B R two. Reaction balance नहीं है, आप रिएक्शन को बैलेंस कर लेंगे, यहाँ कर लेंगे टू और यहाँ क्या कर लेंगे टू। तो हमको लग रहा है रिएक्शंस क्या हो गया, बैलेंस हो गया। देखिए सिंपल Displacement reactions क्या है, in which more reactive element displace the less reactive element from its aqueous solution और मॉल्टेन स्टेज। उसके एक्वस सॉल्यूशन और मॉल्टेन स्टेज से क्या करता है, उसको डिस्प्लेस करता है। इसके बाद जो है थोड़ा सा हम हट जा रहे हैं, आप इसको जो है, अ, नोट कर लीजिए।
ध्यान से देखिए, कौन किसको डिस्प्लेस करेगा, कौन किसको डिस्प्लेस करेगा, इसकी भी एक रिएक्टिविटी सीरीज है। क्या है? रिएक्टिविटी सीरीज है। तो हम डिस्कस करते हैं थोड़ा सा रिएक्टिविटी सीरीज के बारे में। What is the reactivity series, reactivity series क्या है और कैसे हमको पता चलेगा कि कौन किसको डिस्प्लेस करेगा। क्या, कैसे हमको पता चलेगा कौन किसको डिस्प्लेस करेगा। ध्यान से देखिए, एक हमारे पास होती है रिएक्टिविटी सीरीज। क्या होती है? रिएक्टिविटी सीरीज। रिएक्टिविटी सीरीज, देखो रिएक्टिविटी सीरीज हमको ये बताती है कि कौन किसको डिस्प्लेस करेगा। क्या, कौन किसको डिस्प्लेस करेगा। तो रिएक्टिविटी सीरीज, अ, एलिमेंट के रिएक्टिविटी के आर्डर पे बनाया गया है। तो सबसे पहले हम क्या रखते हैं? पोटेशियम। क्या रखते हैं? पोटेशियम। पोटेशियम क्या होता है? More reactive. मोर रिएक्टिव का मतलब यह है कि यह एलिमेंट बहुत तेजी के साथ रिएक्शन करता है। क्या करता है? बहुत तेजी के साथ रिएक्शन करता है। और उसके बाद हमारा क्या है? सोडियम। क्या है? सोडियम, कैल्शियम, एल्यूमिनियम, सब कुछ नहीं रख रहे हैं हम, कुछ एलिमेंट का ही रख रहे हैं। एल्यूमिनियम, इसके नीचे यहाँ, यहाँ पर हाइड्रोजन रख दे रहे हैं और हाइड्रोजन के नीचे कॉपर, उसके नीचे एजी और एयू और पीटी। हमने यहाँ पर कुछ एलिमेंट रखे, सारे एलिमेंट नहीं रखा। हम बता रहे हैं बस आपको समझाने के लिए कि potassium is more reactive than sodium, और उसके बाद सोडियम के बाद क्या है? कैल्शियम, एल्यूमिनियम। ये क्या है? रिएक्टिविटी का घटता हुआ क्रम है। क्या है? घटता हुआ क्रम है। This is the decreasing order of the reactivity. ठीक, ये है क्या है? रिएक्टिविटी का डिक्रीजिंग ऑर्डर है। यहाँ पर जो है पोटेशियम ज़्यादा रिएक्टिव, उसके बाद सोडियम, कैल्शियम, ऐसे ऐसे रिएक्टिविटी क्या होती है? घटती जाती है। तो घटती जाती है, ये हम इसलिए बनाए कि हम आपको समझा सके कौन किसको डिस्प्लेस कर सकता है। देखो अगर हम बात करें पोटेशियम की, तो पोटेशियम क्या कर सकता है? अपने नीचे जितने भी एलिमेंट है सबको डिस्प्लेस कर सकता है। क्या कर सकता है? सबको डिस्प्लेस कर सकता है। लेकिन अगर हम बात करें सोडियम की, किसकी बात करें? हम सोडियम की बात करें तो सोडियम जो है पोटेशियम को डिस्प्लेस नहीं कर पाएगा। क्या है? सोडियम पोटेशियम को डिस्प्लेस नहीं करेगा, लेकिन अपने नीचे जितने भी एलिमेंट हैं उन सबको क्या कर सकता है? डिस्प्लेस कर सकता है, जो है सबको डिस्प्लेस कर सकता है। अगर हम बात करें कैल्शियम की, क्या बात करें? अगर हम बात करें कैल्शियम की, तो कैल्शियम क्या कर सकता है? कैल्शियम अपने ऊपर वाले एलिमेंट को डिस्प्लेस नहीं करेगा। क्या? कैल्शियम अपने ऊपर वाले एलिमेंट को डिस्प्लेस नहीं करेगा। रिएक्टिविटी सीरीज में जो कैल्शियम के नीचे एलिमेंट आते हैं उन सभी एलिमेंट को कैल्शियम उनके मोल्टन स्टेज या एक्वस सॉल्यूशन से डिस्प्लेस कर सकता है। ये तो हमारा हो गया कैल्शियम। जस्ट इसी तरीके से सारे एलिमेंट की कंडीशन है। जैसे हमारे पास कॉपर है, तो कॉपर जो है सिल्वर और जो है गोल्ड और प्लेटिनम को डिस्प्लेस कर सकता है, लेकिन कॉपर कभी भी जो है कैल्शियम, सोडियम और पोटेशियम को डिस्प्लेस नहीं कर सकता है। तो मान लो हमने लिख दिया है के टू एस ओ फोर, क्या लिख दिया है, K two S O four plus C U लिख दिया है। तो यहाँ आप लिखेंगे नो रिएक्शन, क्या लिखेंगे, नो रिएक्शन। कभी कभी नो रिएक्शन वाली कंडीशन भी आपके एग्जाम में पूछी जाती है। ये तो हमारा था क्या है, सिंपल Displacement reaction. क्या था, सिंपल Displacement reaction. जस्ट इसमें हम Double Displacement reactions के बारे में भी डिस्कस करते हैं। What is the Double Displacement reactions, ठीक। तो इसको हम जो है मिटा रहे हैं। तो हेडिंग डालिए Double Displacement reaction. Double Displacement reactions क्या होता है इसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। देखो Double Displacement reaction में आयन इंटरचेंज होते हैं। क्या होते हैं, आयन इंटरचेंज होते हैं। प्यारे बच्चों अब हम डिस्कस करेंगे Double Displacement reaction की। किसकी बात करेंगे, Double Displacement reactions की बात करेंगे। Double Displacement reactions क्या होते हैं, देखिए अभी आपने जो पढ़ा वो था Displacement रिएक्शंस उसको बोलते हैं, या हम उसको क्या बोलते हैं, सिंपल Displacement रिएक्शंस। अब हम बात करते हैं किसकी, Double Displacement रिएक्शंस की। कंसंट्रेशन बढ़ाए रखेंगे पढ़ाई पर। देखिए क्या है, दोज रिएक्शंस, क्या, those reactions in which two compound react by an exchange of ion. क्या, two compound react by an exchange of ion. नहीं समझ में आ रहा होगा, थोड़ा सा आप समझिए, समझने का प्रयास कीजिए, हम अभी समझा रहे हैं। Those reaction in which two compound, ऐसे रिएक्शन, क्या ऐसे रिएक्शन जिसमें दो कंपाउंड रिएक्ट करते हैं। क्या करते हैं, दो कंपाउंड रिएक्ट करते हैं। जैसे देखो एक N A S O four है, एक B A C L two है, दो कंपाउंड क्या करते हैं, रिएक्ट करते हैं, ठीक। By an exchange of ion, वो क्या करते हैं, एन एक्सचेंज ऑफ आयन, अपने एक एक आयन का क्या करते हैं, एक्सचेंज करते हैं। क्या करते हैं, अपने एक एक आयन का एक्सचेंज करते हैं। देखिए जैसे यहाँ पर सोडियम है, सोडियम के साथ क्या है, देखिए एन ए प्लस है, सोडियम के साथ जो आयन लगा हुआ है S O four double minus है। क्या है, S O four double minus है। और बी ए क्या है, बी ए डबल प्लस के साथ यहाँ पर क्या लगा हुआ है, सी एल माइनस लगा हुआ है। क्या है, सी एल माइनस लगा हुआ है। तो जो एन ए प्लस है ये क्या होगा, इसके सी एल को ले लेगा। क्या लेगा, इसको सी एल को ले लेगा, और ये जो बी ए है इसके एस ओ फोर को ले लेगा। तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, B A S O four N A C L. देखो एक एक आयन दोनों ने आपस में क्या कर लिए है, एक्सचेंज कर लिए। क्या किया, एक्सचेंज कर लिए, बदल लिए है। ये होता है हमारा Double Displacement reaction. डिफिनीशन को कंप्लीट करते हैं। An exchange of ion To form a new compound. क्या करते हैं, आपस में आयन का एक्सचेंज करते हैं और एक न्यू कंपाउंड का फॉर्मेशन करते हैं। एन ए क्या हो जाएगा, सी एल के साथ चला जाएगा, बी ए क्या होगा, एस ओ फोर के साथ चला जाएगा। ठीक, पहले वाले का जो पॉजिटिव है दूसरे के निगेटिव के साथ, और पहले वाले का जो निगेटिव है दूसरे वाले के पॉजिटिव के साथ चला जाएगा। Are called the double displacement reaction. इसको क्या कहते हैं हम लोग, Double Displacement reaction कहते हैं। क्या कहते हैं इस रिएक्शन को, Double Displacement reaction कहते हैं। Double displacement reactions are general, जो Double Displacement reaction होता है जनरल अकर इन सॉल्यूशन, ये क्या होते हैं, सॉल्यूशन में होते हैं। वन प्रोडक्ट में भी पीपीटी, एक प्रोडक्ट इसमें क्या हो सकता है, पीपीटी हो सकता है, प्रेसिपिटेट। देखिए प्रेसिपिटेट क्या होता है, जैसे हम क्या करें, दो ऐसे सॉल्यूशन हैं जो क्या हो लिक्विड स्टेट में हो, एक्वस स्टेट में हो, अगर हम उन दोनों को मिला दें, ठीक है, उन दोनों को मिला दें और मिला दें तो मिलाने के बाद एक सॉलिड सब्सटेंस नीचे बन जाए। क्या बन जाए, सॉलिड सब्सटेंस बन जाए, तो इसी को हम क्या बोलते हैं, प्रेसिपिटेट। क्या बोलते हैं, प्रेसिपिटेट। जरा हम इसको फिर से समझेंगे। देखो अब यहाँ पर जो हमारे पास है रिएक्शंस क्या है, सोडियम सल्फेट का रिएक्शन बेरियम क्लोराइड के साथ होगा। क्या होगा, सोडियम सल्फेट का रिएक्शन किसके साथ होगा, बेरियम क्लोराइड के साथ होगा। कैसे होगा, यहाँ पर आप देखिए, देखिए जब हम क्या करेंगे, सोडियम सल्फेट को वाटर में डिसॉल्व करेंगे। क्या करेंगे, इसका सॉलिड लेंगे, वाटर में डिसॉल्व करेंगे तो इसका हम बना लेंगे एक्वस सॉल्यूशन। क्या बना लेंगे, एक्वस सॉल्यूशन। इसका भी हम क्या बना लेंगे, एक्वस सॉल्यूशन। क्या बना लेंगे, एक्वस सॉल्यूशन। दोनों को आपस में मिलाएंगे तो हमारा क्या बन जाएगा, बेरियम सल्फेट बन जाएगा और क्या बन जाएगा, सोडियम क्लोराइड। क्या बन जाएगा, बेरियम सल्फेट बन जाएगा और क्या बन जाएगा, सोडियम क्लोराइड। दूसरा हमारे पास सिल्वर नाइट्रेट है सोडियम क्लोराइड के साथ। देखिए ये भी क्या है हमारा, एक्वस है। क्या है, ये भी हमारा क्या है, एक्वस है। इन दोनों को हम क्या करेंगे, वाटर में डिसॉल्व करके आपस में रिएक्ट करा देंगे तो क्या बनेगा, AgCl यानी silver chloride, AgCl sodium nitrate NaNO3 बन जाएगा। क्या बन जाएगा, NaNO3 बन जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर है कॉपर सल्फेट। क्या है, कॉपर सल्फेट अगर H2S के साथ रिएक्शन कर रहा है तो कॉपर सल्फाइड CuS और H2SO4 बनेगा। जरा देखते हैं यहाँ कौन कौन एक्सचेंज होता है। देखिए सिल्वर के साथ NO3 है, क्या है, NO3 है, पॉजिटिव है, निगेटिव है। इस पॉजिटिव के साथ ए निगेटिव चला जाएगा, इस पॉजिटिव के साथ ए निगेटिव। देखिए आपस में इंटरचेंज कर लिए हैं, ये बन गया है AgCl और यहाँ पर बन गया है NaNO3। इसके साथ हम बात करते हैं, देखिए यहाँ पर कॉपर सल्फेट है, कॉपर के साथ SO4 है, लेकिन कॉपर किसके साथ चला गया, सल्फर के साथ, H2SO4 यहाँ बन गया। क्या बन गया, H2SO4। तो ये हमारे पास क्या है, Double Displacement reaction है। क्या है, Double Displacement reaction है। Double Displacement reactions में दो कंपाउंड, दो कंपाउंड मतलब आपको लेना है साल्ट लेना है, आयनिक कंपाउंड लेना है जो प्लस माइनस में ब्रेक हो, क्या हो, प्लस माइनस में ब्रेक हो, आपको ऐसे कंपाउंड लेना है। वो आपस में क्या करते हैं, रिएक्ट करते हैं और अपने आयन का क्या करते हैं, इंटरचेंज करते हैं। पहले कंपाउंड का पॉजिटिव आयन जो है वो क्या करेगा, दूसरे कंपाउंड के निगेटिव आयन के साथ चला जाएगा और दूसरे का जो पॉजिटिव है पहले के निगेटिव के साथ चला जाएगा और आपस में क्या करेंगे, एक प्रोडक्ट बना लेंगे और इसको बोलते हैं म्यूचुअल ट्रांसफर ऑफ आयन। यानी ये आयन का क्या करते हैं, म्यूचुअल ट्रांसफर करते हैं, आपस में ट्रांसफर करते हैं। इनको क्या कहते हैं, Double Displacement reaction. Hindi में बोलते हैं द्विविस्थापन अभिक्रिया। क्या है, द्विविस्थापन अभिक्रिया। अब हम बात करते हैं Double Displacement reaction कितने टाइप के होते हैं, types of double displacement reactions. अब हम बात करेंगे क्या, टाइप्स ऑफ, थोड़ा सा हम यहाँ से हटेंगे और आप इसको थोड़ा सा नोट करिए और अब हम डिस्कस करेंगे types of double displacement reactions. Dear students, अब हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ क्या, types of double displacement reactions की बात करेंगे, यानी Double Displacement reactions कितने प्रकार के होते हैं। तो यहाँ पर देखिए Double Displacement reactions दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। नंबर वन क्या होता है, प्रेसिपिटेशन रिएक्शन। क्या होता है, प्रेसिपिटेशन रिएक्शंस। दूसरा क्या होता है, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। क्या होता है, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शंस। तो प्रेसिपिटेशन रिएक्शंस क्या होते हैं उसको भी समझाएंगे, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शंस क्या होते हैं उसको भी समझाएंगे। आप ध्यान से समझिए प्रेसिपिटेशन रिएक्शंस क्या होता है। क्या होता है, देखो those reactions, ऐसे अभिक्रिया यानी ऐसे रिएक्शंस इन विच जिसमें एक्वस सॉल्यूशन ऑफ क्या, aqueous solution of two compound, जिसमें दो कंपाउंड का एक्वस सॉल्यूशन हो, ऑन मिक्सिंग क्या हो, अगर उनको मिक्स किया जाए। ये ऐसे समझो हमारे पास सोडियम क्लोराइड है, NaCl का एक जो है वो एक्वस सॉल्यूशन है, AgNO3 का एक एक्वस सॉल्यूशन, दोनों को मिक्स करते हैं तो AgCl एक व्हाइट प्रेसिपिटेट बनता है और NaNO3 एक व्हाइट प्रेसिपिटेट बनता है। क्या बनता है, NaNO3 एक व्हाइट प्रेसिपिटेट बनता है। इसको हम क्या करते हैं, दोनों को एक्वस सॉल्यूशन बना लेते हैं। आपको पता है NaCl क्या होता है, सोडियम क्लोराइड, इसी को बोलते हैं साधारण नमक और खाने वाला नमक। इसको हम पानी में घोल लेते हैं और ये भी हमारा क्या होता है, उसी तरीके का साल्ट होता है। दोनों को आपस में मिला देंगे तो AgCl एक व्हाइट प्रेसिपिटेट बनेगा, NaNO3 एक क्या बनेगा, एक्वस सॉल्यूशन रहेगा। ठीक, तो those reactions ऐसे अभिक्रिया इन विच जिसमें aqueous solution of टू कंपाउंड, दो कंपाउंड का जलीय विलयन, क्या? दो कंपाउंड का जलीय विलयन आप कह सकते हैं, दो साल्ट का जलीय विलयन। क्या जलीय विलयन का मतलब होता है जल में घोल दिया जाए, क्या जल में घोल दिया जाए। ऑन मिक्सिंग, उनको मिक्स किया गया, रिएक्ट टू फॉर्म, रिएक्ट करने के बाद बनाते हैं ये इनसॉल्युबल कंपाउंड, यानी कि एक अघुलनशील पदार्थ। क्या कराएँगे? एक अघुलनशील पदार्थ बनाएँगे, ये इनसॉल्युबल कंपाउंड, यानी कि टेस्ट ट्यूब में क्या करेगा, नीचे बैठ जाएगा। Which separate out a PPT, जो है प्रेसिपिटेट के रूप में बाहर हो जाएगा, are called the precipitation reactions. जब हम इस रिएक्शंस को कराएँगे, इस रिएक्शंस को कराएँगे तो इसको ऐसे समझिए, यहाँ पर जो हमारा NaCl का एक हमारा टेस्ट ट्यूब में रहेगा सॉल्यूशन, क्या रहेगा, टेस्ट ट्यूब में एक सॉल्यूशन रहेगा, AgNO3 का एक सॉल्यूशन रहेगा, दोनों को हम क्या करेंगे, मिला देंगे तो एक, एक सूखा सा प्रेसिपिटेट बनेगा पीपीटी। ये होता है हमारा, क्या होता है, AgCl। क्या होता है, AgCl व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट बनता है। यानी कि अगर हम दोनों लिक्विड को मिलाएँ और हमको तीसरा जो सॉल्यूशन मिले वो लिक्विड न रहे, बल्कि आधा पार्ट ऊपर लिक्विड रहे, थोड़ा सा नीचे क्या रहे, सॉलिड भी रहे, ठीक। तो वो होता है हमारा प्रेसिपिटेशन रिएक्शन। क्या होता है, प्रेसिपिटेशन रिएक्शंस। उसके बाद देखिए हमारे पास F E C L two है, F E C L two जब एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन करता है तो एफ ई ओ एच का होल ट्वाइस, ये देखिए एफ ई ओ एच का whole twice dirty green precipitate बनाता है, प्लस एन ए सी एल का एक्वस सॉल्यूशन हमको ऑब्टेन्ड होता है। उसके बाद हम बात करते हैं कि न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन क्या तो है, क्या होता है। देखो Double Displacement रिएक्शंस के दो टाइप होते हैं, एक होता है प्रेसिपिटेशन, दूसरा क्या होता है न्यूट्रलाइजेशन। तो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन का हिंदी में मतलब होता है उदासीनीकरण अभिक्रिया। क्या? उदासीनीकरण अभिक्रिया। When acid react with base, जब अम्ल क्षार के साथ अभिक्रिया करता है। When acid react with base, जब अम्ल क्षार के साथ रिएक्शन करता है, दे एक्सचेंज देयर आयन, वो अपने आयन का क्या करते हैं, एक्सचेंज करते हैं। अभी हमने आपको बताया था कि क्या होता है Double Displacement reaction में आयन एक्सचेंज होते हैं। क्या होते हैं, आयन एक्सचेंज होते हैं। When acid react with base they exchange their ion and form a salt, और एक साल्ट बनाते हैं, एंड ए वाटर, और क्या बनाते हैं, वाटर बनाते हैं। This is the neutral to the pH litmus. ये लिटमस के प्रति क्या होता है, न्यूट्रल होता है। और हम आपको बताएँ लिटमस क्या होता है, आपने सुना होगा ब्लू लिटमस पेपर और रेड लिटमस पेपर। क्या होता है, ब्लू लिटमस पेपर और रेड लिटमस पेपर। तो आपको बताएँ, देखो दो पेपर होता है, अभी हम समझा दे रहे हैं। दो पेपर होता है, एक होता है ब्लू लिटमस पेपर, एक क्या होता है रेड लिटमस पेपर, ब्लू और रेड, ठीक। तो जब इनको एसिड बेस में हम ऐड करते हैं तो कलर चेंज करते हैं, और ये आपके क्या है, एक नेचुरल इंडिकेटर है। क्या है, नेचुरल इंडिकेटर है।
तो ब्लू लिटमस पेपर को अगर हम एसिड में डीप करते हैं, ध्यान से समझिए, तो क्या हो जाता है, रेड हो जाता है। क्या हो जाता है, रेड हो जाता है। लेकिन अगर ब्लू लिटमस पेपर को हम क्या करें, बेस में डीप करें, क्या करें, बेस में डीप करें, अगर ब्लू लिटमस पेपर को हम बेस में डीप करेंगे तो ये क्या होगा, ब्लू का ब्लू ही बना रहेगा। क्या रहेगा, ब्लू का ब्लू ही बना रहेगा। अगर हम रेड लिटमस की बात करें तो रेड लिटमस पेपर जो होता है, छोटा सा स्ट्रिप होती है, क्या होती है, छोटी सी स्ट्रिप होती है, जो है कागज की तरह दिखती है। और रेड लिटमस पेपर क्या होता है, बेस में जो होता है ये ब्लू हो जाता है। क्या हो जाता है, ब्लू हो जाता है। और एसिड की बात करें तो एसिड में इसका कोई प्रभाव नहीं रहता है, रेड रहता है तो रेड ही रहता है। बेस में क्या होता है, कलर चेंज कर देता है। ये है आपका रेड लिटमस और ब्लू लिटमस। और अगर किसी सॉल्यूशन के अंदर, क्या किसी सॉल्यूशन के अंदर हम रेड या ब्लू लिटमस पेपर ऐड करते हैं, मान लो हमारे पास कोई सॉल्यूशन है, इसमें ब्लू या रेड लिटमस पेपर ऐड करते हैं, और जो रेड है वो रेड ही बना रहे और जो ब्लू है अगर तो वो क्या रहे, ब्लू रहे, तो इसको बोलते हैं लिटमस के प्रति उदासीन होना। क्या, लिटमस के प्रति उदासीन होना। तो वो क्या करता है, न एसिड रहेगा न बेस रहेगा, यानी कि एसिड और बेस के रिएक्शन से जो प्रोडक्ट बनता है वो क्या होता है, न्यूट्रल होता है। क्या होता है, न्यूट्रल होता है। जो साल्ट बनता है वो क्या होता है, न्यूट्रल होता है। लेकिन कंडीशन होना चाहिए स्ट्रॉन्ग एसिड जब स्ट्रॉन्ग बेस के साथ रिएक्ट करेगा तभी न्यूट्रल प्रोडक्ट, न्यूट्रल साल्ट बनाएगा, ठीक। और अगर स्ट्रॉन्ग एसिड की जगह अगर हम वीक एसिड यूज करें, स्ट्रॉन्ग साल्ट यूज करें तो बेसिक बनेगा, ठीक। तो आगे हम इसको जो है एसिड बेस वाले में हम एक्सप्लेन करेंगे किस तरीके के जो है साल्ट होते हैं, एसिडिक भी होते हैं साल्ट, बेसिक भी होते हैं और न्यूट्रल साल्ट भी होते हैं, कैसे कैसे उनका प्रिपरेशन होता है। तो यहाँ बात करें एसिड बेस के साथ रिएक्ट करता है तो साल्ट और वाटर बनाता है। क्या करता है, साल्ट और वाटर बनाता है। तो आप समझ लो कि क्या है, ये एक तरह का क्या है, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है। क्या है, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। इसमें हम इसका एग्जाम्पल के डिस्कस करेंगे, एग्जाम्पल को डिस्कस करेंगे। देखो एग्जाम्पल आपको याद नहीं करने, बस आप दो चार बार उसकी प्रैक्टिस कर लो, उसको लिख लिख के प्रैक्टिस कर लो, वो आपको स्वतः ही याद हो जाएगा, यानी सेल्फ ही आपको क्या हो जाएगा, मेमोराइज्ड हो जाएगा, वह याद हो जाएगा। तो जैसे हमने हमारे पास क्या है, एच सी एल एक एसिड है। क्या है, एच सी एल एक एसिड है, इसको हमने N A O H base के साथ रिएक्ट किया। ये हमारे पास क्या है, एक एसिड है। क्या है, एसिड है, ये हमने बेस के साथ रिएक्ट कराया है तो क्या बनाएगा, एन ए सी एल बनाएगा। क्या बनाएगा, एन ए सी एल बनाएगा प्लस H two O water को रिलीज करेगा, ठीक है। ये हमारा क्या है, एन ए सी एल, ये हमारे पास एच टू ओ है। ये हमारा क्या है, न्यूट्रल है। क्या है, न्यूट्रल है। क्यों, क्योंकि हमारे पास एच सी एल एक स्ट्रॉन्ग एसिड है। क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड है, और एन ए ओ एच क्या है हमारे पास, एक स्ट्रॉन्ग बेस है। क्या है, स्ट्रॉन्ग बेस है। उसके बाद हम बात करते हैं और जो है एसिडिक और बेसिक सब तरह के साल्ट बनते हैं। देखो मान लें हमने एच एन ओ थ्री ले लिया, क्या ले लिया, एक acid H N O three, base हमने क्या लिया, NaOH ले लिया, क्या ले लिया, NaOH ले लिया, तो हमारे पास जो प्रोडक्ट बनेगा क्या बनेगा, NaNO3, क्या, सोडियम नाइट्रेट प्लस हमारे पास क्या बनेगा, H2O, क्या बनेगा, H2O। इसका नाम नाइट्रिक एसिड है, क्या नाम है, नाइट्रिक एसिड, नाइट्रिक एसिड। और ये हमारे पास क्या है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, क्या है, सोडियम हाइड्रोक्साइड है। ये हमारे पास सोडियम, ये हमारे पास क्या बना है, सोडियम नाइट्रेट, क्या बना है, सोडियम नाइट्रेट, सोडियम नाइट्रेट। ये हमारे पास क्या है, वाटर है, क्या है, वाटर। हम कोई सा भी एसिड ले सकते हैं, कोई सा भी बेस ले सकते हैं, तो हमको न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन मिलेगा। क्या मिलेगा, न्यूट्रलाइजेशन मिले, रिएक्शन मिलेगा। कोई सा भी हम एसिड बेस ले सकते हैं। एसिड बेस रिएक्शन जो होता है वही क्या कहलाता है, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। देखो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन इसलिए कहते हैं कि एसिड और बेस को रिएक्ट करते हैं तो जो प्रोडक्ट बनता है वो क्या बनता है, न्यूट्रल बनता है। क्या बनता है, न्यूट्रल बनता है। जैसे H two S O four का रिएक्शंस हम किसके साथ करते हैं, मान लो हम पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ करते हैं। किसके, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ करते हैं। देखो क्या बनेगा, के टू एस ओ फोर बनेगा। क्या बनेगा, के टू एस ओ फोर बनेगा, प्लस इसके बाद एच टू ओ बनेगा। क्या बनेगा, एच टू ओ बनेगा। तो ये सब हमारे पास क्या है, रिएक्शन है, एसिड बेस रिएक्शन। इसमें कुछ रिएक्शन हमने जो है बैलेंस नहीं किए होंगे, तो हम बैलेंसिंग आप रिएक्शंस आपको समझाएंगे, एक वीडियो बनाएंगे तो उसमें हम आपको रिएक्शंस को बैलेंस करना बताएंगे, तो आप रिएक्शंस बैलेंस करना सीख जाएंगे। अभी आप रिएक्शंस को समझे, ठीक। तो ये हमारे पास था एसिड बेस रिएक्शंस। अगर आप बैलेंस करना चाहें तो रिएक्शंस कोई भी बैलेंस कर सकते हैं। देखो यहाँ पर अगर हम बैलेंस करने की बात करें तो ध्यान से समझो, एच सी एल है, यहाँ पर एक क्लोरीन है, यहाँ पर एक क्लोरीन है, यहाँ पर एक सोडियम, एक सोडियम, ये हाँ, सोडियम और क्लोरीन बैलेंस हो गया। O H H H two O, ये हमारे पास क्या हो गया, बैलेंस हो गया। यहाँ पर हम देखते हैं एक सोडियम और यहाँ पर एक नाइट्रोजन, तीन ऑक्सीजन, ठीक। यहाँ पर N A N O three plus H two O, H two O, यहाँ पर ये भी बैलेंस है। यहाँ पर क्या देखिए, ओ एच टू, यहाँ पर ओ एच, यहाँ पर एच, क्या हो गया, एच टू ओ, और N A N O three, ये भी हमारे पास क्या है, बैलेंस है। तो H two S O four में यहाँ देखेंगे हम, यहाँ हम लगा देंगे टू, क्या लगा देंगे, टू। और अब हमारे पास ये रिएक्शंस क्या है, यानी कि पोटेशियम हमारे पास बैलेंस हो गया है एस ओ फोर, और सल्फर हमारे पास बैलेंस है, और क्या हमारे पास अनबैलेंस दिख रहा है, हमारे पास वाटर, हाइड्रोजन दो है, हाइड्रोजन दो है, और ऑक्सीजन, ऑक्सीजन हमारे पास कितने हैं, यहाँ पर जो है चार, एक पाँच ऑक्सीजन है, और चार दो छः, छः ऑक्सीजन हो गए हमारे पास, और हाइड्रोजन कितने हो गए, चार। दो हाइड्रोजन यहाँ पर है, दो हाइड्रोजन यहाँ पर है, इसके आगे टू लगा है तो दो, दो चार हाइड्रोजन हो गए। और यहाँ पर ये जो दो ऑक्सीजन है, ये दो ऑक्सीजन यहाँ मान लो, और एस ओ फोर को आप यहाँ कंसीडर कर लो, टू के है, तो ये हमारे पास क्या है, बैलेंस Chemical Reaction है। तो इस तरीके से आप बैलेंस कर सकते हैं। इसको हम सेपरेट काफ़ी डिटेल में समझाएंगे, एक वीडियो बनाएंगे। तो इसके बाद हम बात करने वाले हैं कि न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन के बाद oxidation reactions, reduction reactions, redox reaction, exothermic और इंडोथर्मिक, जिसको हम अपने अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, कमेंट जरूर किया करो कि आपको वीडियो कैसी लगी और नेक्स्ट वीडियो आपको कितनी जल्दी चाहिए। जो कुछ भी आपके पास सस्पेंस है उसको कमेंट जरूर किया करें। तो वीडियो को अभी आप लोग क्या कर सकते हैं, देख लीजिए, सेव कर लीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए। Take care.